Hello friends, I am Ravi Bright and क्या आपको पता है कि नेवला सांप को कैसे मारता है? क्या सांप को खाने से नेवले की मौत हो जाती है या फिर नहीं? एंड सबसे बड़ी बात कि नेवला किंग कोबरा सांप को मार सकता है, क्या ये पॉसिबल है? सो बेसिकली आज की वीडियो रिलेट करेगी नेवले के कुछ फैक्ट से एंड इसे जानने के बाद आप एक ही शब्द बोलोगे, हो my God. So first ये कि नेवला सांप को मारता कैसे है। बेसिकली आपने नेवला एंड सांप की फाइटिंग तो जरूर देखी होगी, पर क्या आपने नोटिस किया कि नेवला सांप पर कभी भी हमला नहीं करता, बल्कि हर वक्त सांप नेवले पर हमला करता है एंड नेवला हर टाइम पीछे हट जाता है। सो होता ये है कि जब सांप बार बार नेवले पर अटैक करता है तो कुछ टाइम बाद सांप थक जाता है एंड एट ए टाइम नेवले को ये महसूस होता है कि सांप थक चुका है एंड उसी वक्त नेवला ऊंची छलांग लगाता है एंड सांप की गर्दन अपने तीखे दांतों से तोड़ देता है। सो सांप कुछ सेकंड्स के बाद भगवान को प्यारा हो जाता है, यानी मर जाता है। बेसिकली पर क्या हो यदि सांप अपने दांतों से नेवले के शरीर को काट डाले तो नेवले का क्या होगा? वेल, ये डिसाइड करता है कि किस सांप ने नेवले को काटा है। यदि हम बात करें कोबरा सांप की तो इसमें से बहुत कम चांसेस होते हैं कि नेवला कोबरा सांप से बच पाए। वेल, होता ये है कि जब कोई भी सांप नेवले को काटता है तो जहर जब नेवले के अंदर जाता है तो सेल्स के अंदर बॉडी रिसेप्टर्स होते हैं एंड ये जहर को न्यूट्रलाइज कर देते हैं। पर कई बार जब सांप बार बार नेवले को काटता है तो बॉडी रिसेप्टर्स जहर को अच्छी तरह से न्यूट्रलाइज नहीं कर पाते एंड नेवला मर जाता है। बेसिकली अब बात करते हैं नेवला एंड कोबरा सांप के बारे में। पूरी दुनिया में अस्सी परसेंट ये माना गया है कि नेवला कोबरा सांप को मार देता है। हमारे देश भारत में एक ग्रे mongoose यानी ग्रे रंग का नेवला पाया जाता है जो कोबरा सांप को काफी अच्छी तरह से मार पाता है। पर चलिए कुछ और facts जानते हैं। क्या आपको पता है कि एक फीमेल नेवला बीस से चालीस अंडे एक बार में देती है एंड इसके बाद पेड़ की हरी पत्तियों से ये अंडे को कवर भी करती है। बाय the way, आपको जानकर अजीब लगेगा कि एक फीमेल नेवला एक साल में एक बार अंडे देती है। पर क्या आपको पता है कि नेवले एक फैमिली की तरह काम करते हैं, यानी कुछ नेवले शिकार करते हैं एंड कुछ बच्चों के साथ खेलते हैं, कुछ बच्चों का ध्यान रखते हैं। एंड आपको हंसी आएगी कि ये नेवले रात के समय एक नेवले को गार्ड यानी चौकीदार बनाते हैं। बेसिकली क्या आपको पता है कि अमेरिका में चिड़ियाघरों में नेवले को रखना एक गैर कानूनी जुर्म है, क्योंकि इसे करने से एनवायरनमेंट की डिस्ट्रक्शन हो जाती है।
And क्या आपको पता है कि टीबी जैसी बीमारी इन नेवलों में भी पाई जाती है? So basically if you like this video then share with friends, like this video as well as subscribe the Fact Bright channel and thanks for watching this video.